92.7 पिग एफेम पर आप सुन रहे हैं सहर कामिनी खन्ना के साथ ओम जयन्ती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गाक्षमा शिवाधात्री स्वाहा स्वधा नमोस्तुते ओम नमोस्तुतरी उत्सों में आज आपका तीसरा दिन है कल दूसरा दिन था और आपने ब्रहम चारेणी दुर्गा के इस स्वरूप की पूजा की थी ब्रहम का अर्थ है तपस्या और जो तपका आचरन करती है उसका मतलब है इन देवी का रोब था बहुत सुन्दर भव्य, इनके हाथ में जप माला कमंडलू था और पूर्व जन्म में हिमाले की बेटी इस तरह इनोंने जन्म लिया और भगवान शंकर इनको पती मिलें इसलिए उनकी इनोंने गठोर तपस्या की, इसी तपस्या की वज़ा से तपश प्रश्चरणी या ब्रमचरणी इनका नाम हुआ, आज है देवी के नमरात्र का तीसरा दिन और आज चंद्रगंटा देवी की पूजा होगी, ये संकटों को निवारती हैं और इस दिन में साधक का मन मनिपूर चक्र में होता है, चंद्रगंटा की किरुपा से आपको चंद्र हैं, जिनकी वज़ा से इनका नाम चंद्रगंटा पड़ा है, सहरकारकर्म में मैं कामीनिखना, आप सभी सुष्टाओं का इस सुभा में करती हूँ, इस मंगल में इस सुभा में नवरात्र के तीसरे दिन आप सभी करती हूँ, मन से स्वागत, एक दम आपका ये द साती देर राद तक बुध कन्या में, शाम पांच बच के छपन मिनिट के बाद, आती हूं थोड़ी देर में आपको बताने के लिए, मैं इस से लेके मीन राशी तक का भविश्य और तब तक के लिए आप सुन सकते हैं, गायतरी के मंत्र हर प्रफु के साथ जाते हैं, और पंचामरित कनिर के फूल, मिठाईयां, पांच फल, लाल सिंगार, और साथ में लाल वस्त्र, अस्त्र, शस्त्र, दुरगा सब्तश्यती के जाप, और साथ में कन्या पूजन, जिन सब से सुसज्य होकर आप तयार हैं देवी की पूजा करने के लिए, और मैं कामिनी खना सह करकर मैं करती हूँ, आप सबका स्वागत इस तीसरे नवरात्र में में से लेके कन्या राशिता का भविश्य अब आप सुनेंगे, आज ये भविश्य जो है, वो मैं नवरात्र के हिसाब से बताऊंगी, आप, मेश राशी, मेश राशी के लिए चंद्रमा तुला में पहु माता की बरार्थना कीजिए कि जब तक राहू बना हुआ है, तब तक आपकी सोच सही हूँ वरिशब राशी के लिए आज ये चंद्रमा आपको शत्रों से मुक्तता दिलाता है, और रोगरिन इन से भी मुक्तता दिलाता है, और आपकी सोच बड़ी अच्छी बनी हुए, आपके बच्चे आपका बहुत सपोर्ट करने हैं, ये बहुत ही खुशी की बात है, गौड करकराशी के लिए आज चंद्रमा बने हुए आपके माइंड पर और आप एकड़म कूल बने हुए, इसलिए आप बड़ी शान्ती से माता की पूजा करेंगे, आपके बच्चे भी इसमें सभागी हो जाएंगे, और आप इस दिन को बहुत सादा मानसिक रूप से एंजॉय करने वाले हैं, आपकी माता इसमें आपका सहयोग बटा रहे हैं। के लिए आज चंद्रमा प्राक्रम में तो मैं कहूंगी कि अपने सिब्लिंग्स को साथ में बिठा कर पूजा करें आप माता की और आप बहुती तेजोमाई रूप से पूजा कर रहे हैं माता की, आपको धना अगमन की सूचना भी मिलेगी और साथ में आप ये भी सोच सकत हैं कि आपके खर्चे भी उतने ही होंगे तो कोई बात नहीं, बक्ती के साथ थोड़ा सा शक्ति पूर्वक खर्चा भी करना चाहें कन्या राशी के लिए पैसे आगमन का दिन तो माता रानी अपने साथ पैसे लेकर आ रही है, परिवार में बहुत सारी खुशियां लेकर आ रही है, बाणी में ओज ला रही है, और आपकी तबियत अच्छी होने का संदेश भी ला रही है, तो एंजॉय कीजे 92.7 Big FM पर मैं कामी निखना बता रही थी, माता रानी के नमरात्र के हिसाब से ये राशी भविश्य मेश से लेके कन्या राशी वाले जितने भी लोग हैं उनको माता ने क्या-क्या गिफ्ट और प्रसेंट दियें ये आपने जाना, आती हूं तुड़ी देर में बताने के ल अबिश्टान तो आमा श्रितानाम ना विपनना राणाम तो आमा श्रिताम या श्रेंताम प्रेंती ये मंत्र भी बोल सकते हैं और अपनी तविय ठीक करने के लिए ये जो अभी आप सुनेंगे ये मंत्र भी कर सकते हैं 92.7 पिग एफेंपर आप सुन रही हैं सहर कामिनी काना के साथ ऐसा हुआ कि जब मैं छोटी थी मैंने घर में माता की जब पूजा शुरू की मेरी मां बहुत तापसी थी और वो भी बहुत सारी पूजा करती थी बहुत सारा साधना और तपस्तर की उन्होंने लेकिन मैंने जए माता की बोलना शुरू किया तो आज मेरा पूरा परिवार 100 लोगों का परिवार सब एक दूसरे से मिलने पर जए माता की बोलता है मुझे गर्व होता है कि मातारानी आपका नाम मैंने दिलवाया इन सब को मैं कामी निखना सहर कारगर में आप सभी के साथ तुला से लेके मेन राशी तक का फ़ाविशे बताने के लिए हाजिर तुला राशी के लिए आज आप बहुती सुन्दर और ऐसा महसूस करेंगे कि मातारानी ने आपकी परसनालिटी बना दी है और वाकई में आपको दुरका सब्तशती के जाब करने चाहिए आप तुला राशी के हैं आप अपने पठन पठन रखवा सकते हैं ब्रहमन दारा या खुद भी कर सकते हैं आप हेवन कर सकते हैं और साथ मैं आपको एक बात बता दूँ आज आपकी वानी में ओज रखिये आप शान्ती पुर्वक पूजा कीजे परिवार में जो बेचैनी है उसको पूजाबाट से भगाईए अभी तक तो बनी हुई थी आपके अंदर एक ज्वाला और बेचैनी विरिश्ची का शनी जब से आये लेकिन अब आपको मंगल कारिये में खर्चे करने का मन कर रहा है धनुराशी के लिए आज आपके लाब का दिन और आपकी पैतरिक संपती मा की कृपा से आपको मिल जाएगी अगर आप चाहते हैं तो वड़के आगे कौल और कारेवाई कर सकते हैं वैसे भी आज आपके दिमाग पर जो गुसा चाया था वो भी कम हो जाएगा आप कूल कूल बने रहेंगे और माँ आपको सदबुद्धी प्रदान करेगी मकर राशी के लिए आज मा का दिन तीसरा चंदरमा दश्य में बैठके आपको ऐसी सूज देता है कि आपको अगर लोन्स लेने हैं या इसके अलावा भी आपको अपने पिता के साथ कारूबर करना है या इसके अलावा भी अगर आप बैंकिंग से रिलेटेट कोई काम करने हैं तो आज आप निप्ता सकते हैं मा के पूजन के बाद आपका भविश्य हो रहा है उज्वल उज्वल कुम्भराशी के लिए भागे मैं बैठा चंदरमा आपका भाग उज्वल करता है माता के आने से और मा आपको देती है बहुत सारा अशिरवात जा बैटा तेरा का आरोग्या अच्छा करने के दिन मा आपकी पेट की शिकायते हैं दूर करेगी मा वैसे भी कहते हैं कि पेट का अच्छा रहना बहुत ज़रूरी होता है नहीं तो बहुत सारी विमारिया पेट के वज़ा से होती हैं तो मा आपके स्वास्त को उत्तम करेगी आज के दिन और परिबार में पैसा आएगा, खुशी चाहेगी, God bless you. कामिनी खनना के साथ तो क्यों न खाना पीना अच्छा करें? प्रतिक जब वो अंदर से केसरी या औरेंज होता है, ऐसे में खरबूजा जब पेट में जाता है, तो पेट को ठंडक देता है, और कहते हैं कि इससे आपका इम्यून सिस्टम भी ठीक होता है, इसकी जो बीजे होती है, वो भी बहुत काम आती है, हेल्थ अच्छी करने के लि होगी, कल फिर में लूँगी इस कारक्रम में जिसका नाम है सहर, तब तक के लिए आग्या दीजे धन्यवाद और नमस्कार, आप हमें फॉलो कर सकते हैं हमारी ट्विटर हैंडल 927 बेगाएफम पर और जल्द ही में आपके रूबरू भी होंगी, नवरात्र चल रहे हैं औ सभी सात्वीक हुए जा रहे हैं और कई लोग चपल पहनना छोड़ देते हैं, कई दाड़ी बनाना छोड़ देते हैं, कई केश खुले रखते हैं, कई लोग मासाहरी होते हैं तो मासाहर छोड़ देते हैं, कई लोग तो प्याजल सुन भी छोड़ देते हैं, तो माता आप सब पर बड़ी कृपा करें, माता आपको धन इश्वर्य दें, आईए हम फिर से एक बार जगतंबा महालक्षमी की प्रार्थना करते हैं, टेक केर